नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे कबीर दास जी की रहस्य साधना। देखिए, Kabirdas को उनकी रहस्यवादिता के कारण विशेष रूप से एक अलग पहचान मिली है, तो आज हम उसी के बारे में विस्तार से जानने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले अगर रहस्यवाद की बात करें तो रहस्यवाद हम सब जानते हैं कि ये कोई दार्शनिक सिद्धांत नहीं है, बल्कि एक मानसिक दशा है, मनोदशा। इसको परिभाषित करना कह सकते हैं बिल्कुल वैसे ही है जैसे एक बहुत बड़े जल स्रोत को किसी छोटे से घड़े में भरने का प्रयास करना। इसके अंतर्गत जो जीवात्मा है उसकी जो प्रवृत्ति है या जो उस जीवात्मा की विशेषता है उसका प्रकाशन होता है और उस प्रवृत्ति में या उस विशेषता में वह अलौकिक शक्ति से अपना शांत और निश्चल संबंध जोड़ना चाहती है। वो अलौकिक शक्ति जो संसार की रचयिता मानी गई है उसके साथ अपना तारतम्य स्थापित करना, अप, उसके साथ एकाकार हो जाना, जब इस प्रकार का व्यवहार आत्मा के द्वारा किया जाता है तो वो क्या है, रहस्यवाद है। रहस्यवाद में अगर देखें तो जीव की जो इन, जीव है वो इंद्रिय जगत से ऊपर उठ जाता है, विचार शक्ति और भावनाओं का एकीकरण करता है और अंत में प्रेम के आधार पर अपने उस इष्ट से या परमात्मा से मिलने की कामना करता है या प्रयास करता है, तो उसे हम क्या कहेंगे, रहस्यवाद। एक साधारण सी बात आप यहाँ पर समझें कि जीव और आत्मा का, जीव या आत्मा, इन दोनों का मिलन कहाँ हो, परमात्मा से। परमात्मा कौन, असीम सत्ता जिसकी है। इन दोनों में जब प्रेम में संबंध स्थापित हो जाता है, जो जीवात्मा, जीवात्मा है ये इस संसार के बंधनों का त्याग करके या इस संसार की जो मोह माया है उसको त्याग करके परमात्मा से अपना प्रेम का संबंध स्थापित करने का प्रयास करती है, अपने शांत स्वभाव को अपना लेती है, तो उसे हम क्या कहेंगे, जहाँ ऐसी अवस्था में जो विचार उत्पन्न होते हैं वो कौन से हैं, वो है रहस्यवाद। आप ये मानकर चलें कि जब हम परमात्मा को जानने का प्रयास करते हैं, जीवात्मा इस कार्य को करती है और निश्चल भाव से अपने परमात्मा से अपना एकाकार संबंध स्थापित कर लेती है, तो तब क्या है, ये, ये भाव क्या कहलाता है, ये भाव रहस्यवाद कहलाता है। क्योंकि यहाँ पर स्टार्टिंग में पहली जो लाइन मैंने यही बताया कि रहस्यवाद कोई दार्शनिक सिद्धांत नहीं, वो क्या है, एक भाव है, एक मनोदशा है। और ये मनोदशा ही प्राणी को परमात्मा से जोड़ने का प्रयास करती है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा की परिभाषा यहाँ विशेष रूप से दर्शनीय है। ये क्या कहते हैं? रहस्यवाद एक अलौकिक विज्ञान है। अलौकिक यानी इस लोक से परे का विज्ञान है, जिसमें अनंत के संबंध की भावना का प्रादुर्भाव होता है, आगमन होता है। अनंत कौन है? परमात्मा। यानी परमात्मा से जो हम संबंध स्थापित करने का भाव हमारे मन में आ जाता है, उसका आगमन किसके कारण होता है? रहस्यवाद के कारण होता है। और रहस्यवादी वह व्यक्ति है जो इस संबंध के अत्यंत निकट पहुँचता है और उस संबंध का ही रूप धारण कर अपनी आत्मा को भूल जाता है। यानी वो परमात्मा से अपना संबंध जोड़ लेता है और स्वयं के अस्तित्व को उसी में स्थापित करता है और स्वयं को भूल जाता है। तो वो क्या है? वो भाव क्या है? वो भाव रहस्यवाद है। इसके बाद आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या मानते हैं कि साधनात्मक और भावनात्मक इन दोनों प्रकार के विचारों का जहाँ तालमेल हो जाता है वो क्या कहलाता है? रहस्यवाद कहलाता है। और इन्होंने रहस्यवाद के दो भेद माने हैं, एक तो साधनात्मक रहस्यवाद और दूसरा क्या है? भावनात्मक रहस्यवाद। इसमें देखें तो योग साधना से संबंध होने के कारण आचार्य शुक्ल ने कबीर के रहस्यवाद को कौन सा रहस्यवाद माना है? साधनात्मक, यानी साधना के द्वारा अपने ईश्वर से संबंध प्राप्त करना। तो कबीर के रहस्यवाद को आचार्य शुक्ल ने साधनात्मक रहस्यवाद के अंतर्गत रखा है। आप ये ध्यान में रखें कि इन्होंने रहस्यवाद के दो भेद किए हैं, साधनात्मक और भावात्मक। और कबीर के रहस्यवाद को ये कौन सा रहस्यवाद मानते हैं? ये साधनात्मक रहस्यवाद मानते हैं। और भी बहुत से विद्वान हैं जिन्होंने रहस्यवाद के बारे में अपने विचार अभिव्यक्त किए हैं और उन विद्वानों के विचारों को अगर हम विश्लेषित करें तो उन्होंने रहस्यवाद के चार भेद माने हैं। पहला भेद कौन सा है? दार्शनिक रहस्यवाद। दार्शनिक रहस्यवाद में क्या होता है? जब जीवात्मा दार्शनिक की मुद्रा में प्रोक्ष सत्ता के स्वरूप की चर्चा करने लगती है, यानी वो जब कोई भी दर्शन शास्त्र के आधार पर या स्वयं एक दार्शनिक बन जाना, संसारिक मोह माया का त्याग कर देना और प्रोक्ष सत्ता के स्वरूप की चर्चा करने लगे तो वो कौन सा रहस्यवाद है? वो दार्शनिक रहस्यवाद है। दूसरा रहस्यवाद कौन सा माना है विद्वानों ने? वो मानते हैं सौंदर्य मूलक रहस्यवाद। इसमें क्या भाव रहता है? जब रहस्यवाद को प्रकृति के सौंदर्य में अलौकिक सत्ता की झलक मिलती है, जैसे हम महादेवी की कविताएँ जब पढ़ते हैं तो प्रकृति को आधार बनाकर वो अपने मन के भावों को अभिव्यक्त करती है, तो वहाँ पर प्रकृति के सौंदर्य को आधार बनाया है अपने परमात्मा को प्राप्त करने का, यानी अलौकिक सत्ता की झलक कहाँ मिली? प्रकृति में। तो वो रहस्यवाद कौन सा है? सौंदर्य मूलक रहस्यवाद है।
तीसरा जो रहस्यवाद इन्होंने माना है वो है प्रेम मूलक रहस्यवाद। प्रेम मूलक रहस्यवाद में क्या होता है कि मानवीय प्रेम और सौंदर्य में प्रेम की झलक प्राप्त होती है। सुंदरता और मानवीय प्रेम, यहाँ पर क्या है? मानव और सौंदर्य, ये आप ध्यान में रखें। मानव और सौंदर्य यानी मानवीय भाव और सौंदर्य दोनों में जब तालमेल स्थापित हो जाता है, मानवीय प्रेम और सौंदर्य प्रेम की झलक जब प्राप्त होती है तो वो कौन सा है? प्रेम मूलक रहस्यवाद है। तीस चौथा यहाँ पर क्या है? भक्ति मूलक रहस्यवाद। भक्ति मूलक रहस्यवाद में क्या है? जब जीव परम तत्व के प्रति पूर्णतः निष्ठा भावना अपना लेता है और सच्चे भक्त की भूमिका में दिखाई देता है तो वहाँ पर कौन सा रहस्यवाद है? भक्ति मूलक रहस्यवाद है। यानी यहाँ पर जो भक्त है वो भगवान को समर्पित हो जाता है, अपने आप को ईश्वर की, ईश्वर का ही एक तत्व स्वीकार करता है और उसी के चरणों में अपने जीवन को समर्पित कर देता है। तो वो रहस्यवाद कौन सा है? भक्ति मूलक रहस्यवाद है। यानी विद्वानों ने चार भेद किए हैं, एक तो दर्शन के आधार पर, दूसरा सौंदर्य के आधार पर, तीसरा प्रेम तत्व के आधार पर और चौथा क्या है? भक्ति के आधार पर। वैसे अगर कबीरदास की बात करें तो कबीरदास के काव्य में कहीं पर वो दार्शनिक के रूप में नजर आते हैं, कहीं पर उनका जो रहस्यवाद है वो सौंदर्य परक है, कहीं पर प्रेम को उन्होंने प्रधान माना है और बहुत से ऐसे उनके दोहे भी मिलते हैं, ऐसा उनका काव्य भी मिलता है जहाँ पर वो भक्ति को आधार मानते हैं। तो कबीर के काव्य की अगर स्थितियाँ स्पष्ट करने का प्रयास करें तो वहाँ पर ये सभी स्थितियाँ दिखाई देती हैं। कबीर के काव्य में ये सभी स्थितियाँ हैं, क्योंकि कभी वो दार्शनिक की मुद्रा में है, कभी वो सच्चे भक्त की मुद्रा में है, कभी वो सौंदर्य परक उनका दृष्टिकोण नज़र आता है। कहीं पर अगर देखें तो प्रेम केंद्रित जो उनके दाम्पत्य संबंधी पद हमें मिलते हैं कि मैं उसी साहब की संग चली जाऊं, मैं उनके लिए मोतियन से मांग भर लूं, ऐसी जो बातें आती हैं वो प्रेम परक जो भक्ति भाव उनके नज़र आते हैं वो क्या है? प्रेम मूलक रहस्यवाद भी उनके काव्य में हम देख सकते हैं। अब अगर कबीर की रहस्यवाद की अगर बात करें तो कबीर को जो आत्मबोध हुआ यानी स्वयं को जो ज्ञान प्राप्त हुआ वो किसके द्वारा? गुरु के ज्ञान के द्वारा। तो आत्मबोध कैसे हुआ? गुरु के द्वारा जो उनको ज्ञान मिला था उसी के आधार पर उनको आत्मबोध या आत्मज्ञान की प्राप्ति हुई। उन्हें परम तत्व का जो बोध हुआ वो किस कारण से माना गया? प्रति प्रतीत मूलक और प्रतिभा द्वारा। एक तो उनकी जो प्रतीति मूलक दृष्टिकोण उनका रहा और दूसरा जो उनमें काबिलियत थी वस्तुओं को, समाज को, परिस्थितियों को समझने की जो प्रतिभा थी, उसके द्वारा उन्हें परम तत्व अपने ईश्वर का बोध या ज्ञान प्राप्त हुआ। तीसरा अगर हम देखें तो कबीर ने हिंदुओं के अद्वैतवाद से चिंतन और सूफी से प्रेम तत्व को लेकर अपने रहस्य की पुष्टि की है। यहाँ पर दो बातें विशेष तौर पर है कि कबीर का जो दृष्टिकोण है वो व्यापक है। उन्होंने हिंदुओं के अद्वैतवाद, अद्वैत किसका है? शंकराचार्य का है। इसमें क्या बताते हैं कि आत्मा और परमात्मा, आत्मा और परमात्मा ये क्या है? एक ही शक्ति के दो रूप हैं। तो इसी बात को उन्होंने अपनाया और इसके साथ साथ जो सूफियों ने प्रेम पर आधारित भक्ति को माना है या प्रेम पर आधारित भक्ति का जो सूफियों ने आगाज़ किया था उसको कबीर ने भी अपनाया है, उसे अपनी काव्य में उन्होंने समाहित किया है। तो यहाँ पर ये बातें ध्यान में रखनी है आपको कि कबीर पर रहस्यवाद का क्या प्रभाव पड़ा कि कबीर को जो आत्म, कबीर के रहस्यवाद को अगर देखें तो उनको जो आत्मबोध हुआ वो उनके गुरु के ज्ञान के द्वारा हुआ। उन्हें परम तत्व का ज्ञान प्रतीतिमूलक और प्रतिभा के द्वारा उन्होंने प्राप्त किया। उसके बाद अगर देखें तो इनके जो हिंदुओं का अद्वैतवाद यानी शंकराचार्य का जो सिद्धांत था उनको उन्होंने अपनाया, जिसमें आत्मा और परमात्मा को एक ही शक्ति के दो रूप स्वीकार किए गए हैं। आत्मा शरीर का त्याग करके इसी परमात्मा में विलीन हो जाती है। और प्रेम परक अगर भक्ति की बात करें तो सूफी से जो उन्होंने प्रेम प्राप्त किया है, सूफी मत से जो प्रेम तत्व उन्होंने प्राप्त किया, उसको भी यहाँ पर रहस्यवाद, रहस्यवादी जीवन दृष्टि में, कबीर की जीवन दृष्टि में या कबीर के दृष्टिकोण में हम इसे समझ सकते हैं। अब अगर कबीर के रहस्यवाद की अवस्थाओं की बात करें कि कबीर ने रहस्यवाद की कौन-कौन सी अवस्थाएँ उनके काव्य में हमें मिलती हैं, तो सबसे पहले है आस्था। देखिए कबीर के बारे में अगर बात करें तो आस्था रहस्यवाद की सर्वप्रथम अवस्था आस्तिकता है, यानी ईश्वर में क्या है, आस्तिकता का भाव रखना, आस्तिकता, ये आप ध्यान में रखें। कबीर निश्चय ही आस्तिक थी। वैसे तो कबीर ने उस राम के नाम को स्मरण करने पर बल दिया है जिसका ना कोई रूप है, ना कोई रंग है, ना कोई आकार है, लेकिन अगर कबीर को गहराई से समझा जाए तो वो आस्तिक नज़र आते हैं। उन्होंने ब्रह्म के लिए शून्य का प्रयोग किया, वही शून्य राम के नाम के द्वारा जिसको जाना जा सकता है। वे ब्रह्म को सर्वव्यापी मानते हैं, अखंड मानते हैं और ये मानते हैं कि वो शून्य मंडल में एक पुरुष बताते हैं।
यानी वो जो शून्य है, उस शून्य में ब्रह्ममंडल में एक अखंड पुरुष है। यही सतपुरुष विश्व का निर्माता है। वह आश्चर्य और जिज्ञासा से परमात्मा को या परम तत्व को देखने का प्रयास करते हैं। इनकी पंक्ति भी है, कबीर कही पुकार के अद्भुत कहिए ताही, कि कबीर पुकार पुकार कर तुम्हारी अद्भुतता की बात कहते हैं। तो ये ये जो कबीर का भाव है वो हमें ये बताता है कि वो आस्था के प्रति आ, उनके काव्य में आस्था का भाव था या वो उनकी जो विचारधारा है वो आस्तिकता से परिपूर्ण थी। दूसरा हम यहाँ पर पॉइंट बना सकते हैं प्रेम भाव का। प्रेम भाव की अगर बात करें तो आत्मा प्रेम से परिपूर्ण हो जाती है और अग्रसर होती है कहाँ पर? अपने अलौकिक ईश्वर से मिलने के लिए। वह उस सत्पुरुष के साथ उस अलौकिक शक्ति से बंध जाती है। कबीर ने ब्रह्म के सात्विक हृदय की अभिव्यक्ति मानी है और प्रेम के संदर्भ में सूफी साधना का उन्होंने आश्रय लिया है। इस भाव को अगर बात करें तो कबीर ने इस भाव को यहाँ पर दाम्पत्य भाव से स्पष्ट करने का कहा है या स्पष्ट किया है। जैसे हरि मोर पीव, माई हरि मोर पीव, हरि बिन रही सके न मोर जीव, कि हरि तो मेरे प्रियतम है और मेरा जीव, मेरा मन अपने प्रियतम के बिना नहीं रह सकता। तो यहाँ पर आत्मा परमात्मा से प्रेम करती है और वो प्रेम कैसा है? दिव्य और अलौकिक है। संसारिकता का बहिष्कार किया है, लेकिन उस परम तत्व को अपना प्रेमी स्वीकार उन्होंने किया है। तीसरा हम यहाँ पर पॉइंट बना सकते हैं माया बाधा। देखिए, माया की अगर बात करें तो कबीर ने ब्रह्म प्राप्ति के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा किसको माना है? माया को ही माना है। जो मोह है, माया है, ये उन्होंने बाधा माना है। इसी को सूफियों ने क्या कहा है? शैतान कहते हैं। सूफियों ने शैतान की अपने प्रेम भाव के साथ सृष्टि की है, तो वो संरचना जो उनकी है, वो जो शैतान है वही माया है। माया का चित्रण कबीर ने कंचन और कामिनी के रूप में किया है। उन्होंने माया को भौतिक जगत के विभिन्न रूपों में रखकर परखा है। जैसे माया मुई ने मन मुआ, मरी मरी गया शरीर, आशा तृष्णा ना मुई, यूँ कही गया कबीर। कि ना तो माया का त्याग हुआ, ना ही मन उनके बंधन से छुटकारा पा, पा सका, बल्कि बार बार ये शरीर ही मर जाता है। मोह माया कभी समाप्त नहीं होती, आशा और तृष्णा भी समाप्त नहीं होती। यही किसने कहा है? ये कबीर ने कहा है। इसके साथ साथ आप यहाँ पर एक पॉइंट नाम साधना का भी बना सकते हैं। नाम साधना, नाम साधना में वो क्या कहते हैं कि राम नाम के रस का वर्णन बार बार करते हैं और क्या कहते हैं, तत् तिलक त्यों लोक में राम जिन सार, जन कबीर मस्तक दिया शोभा अति अपार। कि राम के नाम के द्वारा ही जीवन को या इस संसार रूपी सागर को पार लगाया जा सकता है। तो यहाँ पर वो राम नाम की साधना पर भी बल देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पॉइंट बनाएंगे विरह भाव। मिलन में बाधा माया के कारण आती है और जब जो आत्मा है वो विरह भाव में जब लीन हो जाती है तो इसे इनके जो पद हैं विरह को अंग उनमें पढ़ा जा सकता है, देखा जा सकता है। जो विरहिणी आत्मा है वो तड़प तड़प कर अपनी विवशता को अभिव्यक्त करती है, अपनी चिंता को अभिव्यक्त करती है, अपने दुख का मार्मिक चित्रण उन्होंने यहाँ पर किया है। ये दाम्पत्य प्रेम भाव के माध्यम से उन्होंने विशेष रूप से इसको अभिव्यक्त किया है। तो यही विरह का जो भाव है ये आत्मा और परमात्मा के मिलन को चरम तक पहुंचाने का कार्य करता है, क्योंकि वियोग के बाद जब मिलन होता है तो वो सुखकारी माना गया है। तो यही विरह भाव उनके काव्य में, उनके दोहों में देखा जा सकता है। जैसे हम इसके पद की व्याख्या भी कर चुके हैं, क्या कहते हैं, कह विरहणी को मीच दे, कह आपा दिखलाई, आठ पहर का दाजना मोपे सहा ना जाई। या तो मुझ विरहणी को तुम मृत्यु दे दो या तुम अपने दर्शन मुझे दो, क्योंकि आठों पहरों का जो वियोग है ये अब मुझसे सहन नहीं होता। ये किसने कहा है? कबीर ने अपने विरह भाव को अभिव्यक्त किया है। उसके बाद आता है आत्मशुद्धि। देखिए आत्मशुद्धि के लिए, आत्म यानी स्वयं की, आत्मा की शुद्धि कैसे होगी? जब हम काम का, क्रोध का, मोह का, लोभ का त्याग कर देंगे तब क्या होगी? आत्मशुद्धि होगी। और इनसे मुक्ति का निर्देश कबीर ने अपनी वाणी के द्वारा दिया है। वो ये मानते हैं कि जैसे अग्नि में आहुति से दीप्ति उत्पन्न होती है, उसी प्रकार आत्मा, आत्माहुति से वाणी शुद्ध हो जाती है। यानी जैसे हम जलती हुई आग में जब आहुति डालते हैं तो आग अचानक से बहुत तेज हो जाती है, उसी प्रकार जब हम इन तत्वों का त्याग कर देंगे तो हमारी वाणी शुद्ध हो जाएगी। यानी अहंकार का त्याग करने का विशेष रूप से यहाँ पर वो बल देते हैं। उनकी जो रहस्यवादी विचारधारा है उसमें मिलन की अर्थ व्यंजना इतनी ज़्यादा मार्मिक है कि आत्मशुद्धि के बाद परमात्मा की ज्योति का आभास मिलना आरंभ हो जाता है। जो अलौकिक तेज पुंज है उसमें वो अपने आप को समाहित करने की बात कहते हैं। इनका पद भी है, पार ब्रह्म के तेज का कैसा है अनुमान, कहिबे को शोभा नहीं देखा ही परवान। कि वो परम ब्रह्म इतने ज्योतिर्मय है, इतने तेज में है कि उनका कोई अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता, उन उसको वाणी के द्वारा व्यक्त भी नहीं किया जा सकता, देख कर ही उसका प्रमाण प्राप्त किया जा सकता है। उसके बाद हम जानते हैं इनकी जो अवस्था है वो है पर्चा।
पर्चे से तात्पर्य क्या है कि जब भाव बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ऐसी दशा में भक्त की दशा सती जैसी हो जाती है। सती कौन? जो आत्म बलिदान के लिए तैयार हो जाती है। सती शब्द प्रयोग किया जाता है उस स्त्री के लिए जो अपनी मृत्यु के साथ उसकी चिता पर बैठकर स्वयं को जला देने के लिए तैयार रहती है। वो कौन है स्त्री? वो सती है। ये हमारे यहाँ प्राचीन परंपरा प्रथा रही है जो अब समाप्त हो चुकी है। तो यहाँ पर पर्चा से तात्पर्य क्या है कि जब भाव बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, बिल्कुल वैसी दशा हो जाए जैसी सती की होती है, जिसमें वह आत्म बलिदान के लिए स्वयं का त्याग करने के लिए तैयार हो जाए। रहस्यवाद की इस चरम दशा में मिलन का आनंद का वर्णन होता है और ये मिलन का आनंद ही पर्चा है, यही प्रत्यभिज्ञा भी है। यहाँ आत्मा परमात्मा की ज्योति में लीन हो जाती है और विश्व की विराटता का अनुभव करती है। उस समय जो आनंद इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि जो आत्मा है वो परमात्मा के गुणों का बखान करना प्रारंभ कर देती है। जैसे सती जलन को निकली चिरधरी एक बमेश बमेख तन मन सौंप्या पीव को तब अंतरी रही न रेख। कि सती जब जलने के लिए अपने आप को सती करने के लिए निकल जाती है तो कुछ भी पीछे नहीं बचता, अपना तन मन वो अपने प्रियतम को समर्पित कर देती है और उसका उसकी स्वयं की कोई पहचान नहीं बचती, बल्कि वो उसी के साथ सती होकर अपना जीवन समाप्त कर लेती है। उसके बाद आता है तद्रूपता। तद्रूपता की स्थिति कौन सी है? आत्मा और परमात्मा के एक रूप हो जाने की जो स्थिति है, यानी कि दोनों में अंतर समाप्त हो जाता है, दोनों की अवस्था एक हो जाती है। आत्मा और परमात्मा का अस्तित्व एक दूसरे में समा जाता है। जैसे हरि मरी है तो हम हूँ मरी, हरि न मरे हम काहू को मरी। कि अगर ईश्वर मर जाएगा तो मैं भी मर जाऊंगी, लेकिन जैसे ईश्वर अजर अमर है वैसे आत्मा भी अजर अमर है। तो अब अगर, अगर हरि ही नहीं मरेगा, नष्ट नहीं होगा, तो मेरा नष्ट होना कैसे तय है, मैं भी तो अमर ही कहलाऊंगी। यानी यहाँ आत्मा परमात्मा के गुणों में विलीन हो जाती है, अपने आप को एक रूप कर लेती है। इसी तद्रूपता की स्थिति को कबीर ने क्या कहा है? उन्मनी कहा है। उन्मनी, इसी एकरूपता की जो स्थिति है उसको क्या कहा है? यहाँ पहुंचकर कबीर ब्रह्म को जननी, स्वामी, पिता, अगम अगोचर, शून्य, न जाने कितने ही ऐसे संबोधन उनको देते हैं। और इसी दशा में वो अपने भाव को स्पष्ट करने में असमर्थ भी पाते हैं और यहाँ पर अपने भावों को अभिव्यक्त करने के लिए रूपक का प्रयोग करते हैं। जैसे गूंगे का गुड़, कि ईश्वर की प्राप्ति कैसे है, गूंगे के गुड़ के समान है। जैसे गूंगा व्यक्ति अपने मुंह में गुड़ रख लेता है, लेकिन वो कितना मीठा है उसको बोलकर बता नहीं पाता। यहाँ पर भाव बहुत ज़्यादा प्रबल हो जाते हैं कि साधारण भाषा में उनको अभिव्यक्त नहीं किया जा सकता। तो ये वो स्थिति है जहाँ पर रूपक का प्रयोग करके कबीर ने अपनी वाणी के द्वारा परमात्मा के से मिलन का जो आनंद है वो अभिव्यक्त किया है, यानी एक रूप हो जाने का जो आनंद है वो यहाँ पर अभिव्यक्त हुआ है।
तो ये वो रहस्यवाद की अवस्थाएँ हैं जो अलग अलग विद्वानों ने अपने मतों से अभिव्यक्त की हैं। यहाँ पर जो रहस्य साधना की अध्येता है, इन मानसिक स्थितियों को लक्षण लक्षण यहाँ पर किया है, जिसमें जागरण की स्थिति है, आत्मशुद्धि की स्थिति है, प्रकाशानुभव की स्थिति है, यानी ईश्वर को प्राप्ति की जो स्थिति है, या जब ईश्वर प्राप्ति में जो आत्मा है वो एकाकार हो जाने की स्थिति यहाँ पर है। कबीर की जो रहस्य अवस्था है वो भी इन्हीं अवस्थाओं के माध्यम से अभिव्यक्त की जा सकती है। उनके काव्य में ये सारी ही अवस्थाएँ हम देख सकते हैं जो कबीर के काव्य में मिलती है, या कबीर के रहस्यवाद में ये सभी अवस्थाएँ विद्यमान है। जो हमने आज यहाँ पर जो पॉइंट्स के बारे में विचार विमर्श किया, ये सभी जो अवस्थाएँ हैं ये कबीर के रहस्यवाद में देखी जा सकती है। तो उम्मीद करती हूँ कि Kabirdas के बारे में जो आज हमने जाना है कि रहस्यानुभूति क्या होती है और कबीर के काव्य में रहस्यवाद की कौन-कौन सी अवस्थाएँ मिलती है, तो ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह चैनल से जुड़े रहें।